Hey guys, welcome back to our YouTube channel Yoneek classes. तो आज जो है हम जो है आज मॉक टेस्ट करेंगे एक तरीके से रीजनिंग का। तो ये मॉक टेस्ट आप सभी के लिए जिसमें आपको मिक्स्ड एमसीक्यूज़ जो है मिलने वाले हैं, जिसमें आपके जो टॉपिक्स है वो कवर करने की कोशिश करिए और एक ही सीरीज़ चलने वाली है रीजनिंग की, अगर आप सभी साथ रहेंगे तो। क्योंकि मैंने आपको पहले भी कहा है, अगर मैं आप सभी के लिए मेहनत कर रही हूँ तो आपको खुद के लिए मेहनत करनी पड़ेगी, आपको भी वीडियोज़ देखनी पड़ेंगी और एक छोटा सा काम करना पड़ेगा। क्या करना है वो फ्री में क्लासेस मिल रही हैं तो लाइक तो करना ही पड़ेगा, लाइक तो बनता है, हर एक बच्चा एक लाइक कर दे, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, ठीक है। सब्सक्राइब कर लो अगर अभी तक नहीं किया है तो। आप सभी से मेरी हाथ जोड़ के यही रिक्वेस्ट है, क्योंकि मैंने देखा है कुछ बच्चे इतने चंट हैं वो जो है सब्सक्राइब नहीं करते हैं। देखो फिर मेरा मन टूट जाएगा तो मैं वीडियोज़ जो है फिर पब्लिक आप सभी के लिए कैसे लेकर आऊँ, है ना। तो सब्सक्राइब करना आपका काम है। और इसके साथ साथ अपने दोस्तों को भी बताओ भाई अब क्लासेस स्टार्ट होगी yoneek classes पर, क्योंकि हमने क्या नारा दिया था SOSE के लिए, हमने कहा था yoneek classes का नारा है, और आप सभी कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं yoneek classes का नारा है SOSE हमारा है, और इस साल हमें ऐसा करके रहना है। तो देखिए आप सभी जो भी मेरे सब्सक्राइबर्स हैं उन सभी के लिए मैं ये प्यारी सी वीडियो लेकर आई हूँ जिसमें मैं बहुत सारी चीज़ें आप सभी को कराने वाली हूँ। कई कंसेप्ट आपको यहाँ पर जो है रीजनिंग के कवर होंगे और आपको रीजनिंग का लेवल समझ में आएगा कि किस लेवल के क्वेश्चन करवाए जाएंगे और किस लेवल के क्वेश्चन आपके जो है मॉक टेस्ट में आएंगे, ठीक है। अब देखो यानी कि जो आपका एग्जाम है उसमें किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे। अब देखो थोड़ा सा मोटिवेशन करने के लिए, क्योंकि हम जब कभी भी तैयारी करते हैं तो हमारे अंदर से एक मोटिवेशन जो है वो चला जाता है, कहीं ना कहीं हमें डर लगता है, हमें लगता है क्या हम सफल हो पाएंगे, क्या सब कुछ हो पाएगा सही से। तो ये सारी चीज़ें जो है आज डिस्कस कर लेते हैं। इसी में मैं आपको छोटा सा मोटिवेशन हर वीडियो के स्टार्टिंग में देने की सोच रही हूँ, क्योंकि आप सभी एस्पिरेंट हैं, ठीक है, SOSE एस्पिरेंट्स हैं आप सभी, तो आप सभी के साथ भी ऐसा होता होगा। तो देखो ये बात हमेशा ध्यान रखना, संघर्ष करते हुए मत घबराना, संघर्ष करते हुए मत घबराना, क्योंकि संघर्ष के दौरान ही इंसान अकेला होता है, सफलता के बाद तो सारी दुनिया साथ होती है। ये बिल्कुल सही बात कही है कि कभी भी संघर्ष करने से नहीं घबराना चाहिए, मेहनत करने से कभी पीछे नहीं हटना चाहिए। कभी ये मत सोचो कि हमें जो है खाना पका पकाया मिलेगा, हमेशा ये सोचो हमें मेहनत करनी है, अपना खाना खुद पकाना है और खुद खाना है। खुद खाना पकाकर खाने का स्वाद ही कुछ अलग होता है। तो इसी को अलग काम करने के लिए, निराला काम करने के लिए आप सभी जो है गवर्नमेंट स्कूल से, प्राइवेट स्कूल से हटकर आप सभी SOSE में जाना चाहते हैं। तो SOSE का सफ़र अलग है, तो मेहनत भी तगड़ी होनी चाहिए। और इसके साथ साथ आप सभी को पता होगा, आप सभी जो हैं इतने सारे जो बच्चे हैं ये तो सिलेक्टेड हैं ही, और इसके अलावा काफ़ी और सारे बच्चे हैं जिनका सिलेक्शन SOSE में हमारे द्वारा हुआ है, yoneek classes के द्वारा हुआ है। तो ये बस इतना बताना है आपको कि कभी भी नहीं डरना है, ये बच्चे वही हैं जो क्या है अभी तक जिनकी एवरेज आ रहे थे मार्क्स, अब जो है वो आगे बढ़ गए, ठीक है, SOSE में सिलेक्ट हो गए हैं। तो इस तरीके से आपको भी अपना सपना पूरा करना है, क्योंकि yoneek classes का नारा है SOSE हमारा है। और आप सभी को पता है हमारा क्रैश कोर्स स्टार्ट हो चुका है, जो क्या है आपका जो भी डिटेल लेनी है, मैं ज़्यादा यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट नहीं करूँगी क्रैश कोर्स की, क्योंकि बच्चे डिस्टर्ब होते हैं, तो आप सभी इंस्टाग्राम पे मुझसे बात कर सकते हैं। केवल आठ सौ रुपये में पूरा कोर्स आपको परचेज हो जाएगा, नोट्स हैं और रिकॉर्डेड क्लासेस वगैरह सब कुछ मिल जाएंगी, ठीक है, प्रैक्टिस करने के लिए एमसीक्यूज़ वगैरह एवरीथिंग। अब देखो क्वेश्चन भी फटाफट आते हैं क्योंकि हमें टाइम वेस्ट नहीं करना है। मुझे पता है आप सभी का टाइम बहुत कीमती है और हर एक टाइम, हर एक घंटा, हर एक मिनट कीमती होती है। और बकवास वीडियोस जो आप रील्स वगैरह स्क्रॉल करते रहती हो उसको छोड़ो, अब पढ़ाई पर लग जाओ। देखो यहाँ पे क्वेश्चन है रीजनिंग का, फर्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने है। अब देखो यहाँ पर दे रखा है, सबसे पहली बात तो मैं आप सभी से ये पूछूंगी ये कौन से टाइप का क्वेश्चन है, मुझे बताओ ये किस तरीके का क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। फटाफट मुझे कमेंट बॉक्स में आप सभी को यही बताना है। इन्होंने बोला एच साहिल है एक, ठीक है, एक बच्चा, मतलब बच्चा है, व्यक्ति है, कोई भी है, जो क्या है कार में बैठा हुआ है और उसके साथ एक महिला भी बैठी हुई है, ठीक है। फिर ये बताता है मेरी पत्नी की माँ की इकलौती बेटी आपकी बहन के भाई की भाभी है, महिला का पति साहिल से क्या नाता है, किस प्रकार से संबंधित है, महिला का जो पति है वो साहिल से किस प्रकार से संबंधित है। तो ये इस टाइप के क्वेश्चंस को रीजनिंग में क्या बोलते हैं, अगर यही नहीं समझ में आया अभी तक आपको तो इसका मतलब आप काफ़ी ज़्यादा पीछे चल रहे हैं। फटाफट जो भी चीज़ पूछूँ कमेंट बॉक्स में कमेंट से भर दो उसको, मुझे लगना चाहिए बच्चे सीरियस हैं, उन्हें पता है, उन्हें आता है। तो ये है आपका ब्लड रिलेशन वाला क्वेश्चन। तो वीडियो पॉज करो और हमेशा की तरह मैं यही कहूँगी वीडियो पॉज करो और चेक करो अपने आप को, क्या मुझे ये क्वेश्चन आता है, और हर क्वेश्चन में आपको यही चीज़ करनी है, ठीक है। तो इसको जो है आप फटाफट से सॉल्व करने की कोशिश करो अगर आपने ब्लड रिलेशन की प्रैक्टिस कर ली है तो। अब देखो इसमें बोला है साहिल जो है, ठीक है, मैं इंग्लिश मीडियम में भी यहाँ पर इस वाले क्वेश्चन को लेकर आई हूँ, आप सभी देख सकते हैं, जो इंग्लिश मीडियम के जो बच्चे हैं वो देख सकते हैं, ये क्वेश्चन है, इसको पॉज करके आप देख सकते हैं। मैं इसको हिंदी मीडियम में सॉल्व करके दिखाती हूँ। देखो भाई साहिल जो है, ठीक है, कौन है साहिल, साहिल ने आ, कार में बैठी एक महिला से कहा, ठीक है। अब साहिल के बारे में पहली बात हो रही है तो यानी कि साहिल बता रहा है, किसी को इंट्रोड्यूस करा रहा है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि हम दीवार पर एक फ़ोटो लगी होती है, उसको कोई व्यक्ति इंट्रोड्यूस कराता है, इस तरीके से भी क्वेश्चन पुट आउट किए जाते हैं। तो देखो साहिल जो है एक कार में बैठी हुई महिला को बताता है, कुछ बात बता रहा है, वो किसी को इंट्रोड्यूस करा रहा है, किससे, इस महिला से इंट्रोड्यूस करा रहा है, ठीक है। वो कह रहा है मेरी पत्नी की माँ, यानी कि साहिल, ठीक है, इस तरीके से यहाँ बना ले साहिल। साहिल जो है उसकी पत्नी, और ये बात समझ में रखना आप, ये जो है मेल के लिए होता है, ठीक है, और ये सर्कल जो है ये फीमेल के लिए मैंने यहाँ पे बताया है आपको, ठीक है, फीमेल के लिए होता है। अब साहिल मेल हो गया, क्यों? क्योंकि उसकी पत्नी की बात हुई है, पत्नी फीमेल है, तो मेल और फीमेल होते हैं ना इसमें, तो फीमेल। अब मैंने यहाँ पे सर्कल रख दिया, अब ना तो उसकी पत्नी का कहीं पर नाम बताया तो इसलिए मैंने केवल सर्कल रख दिया यहाँ पर। फिर बोला है मेरी पत्नी की माँ, उसकी पत्नी की माँ, यानी कि साहिल की जो पत्नी है इसकी जो माँ है, माँ ऊपर वाली जनरेशन में आएगी तो यानी कि यहाँ पर माँ आ गई, ठीक है, कि इकलौती बेटी, इसकी माँ की जो इकलौती बेटी है, यानी कि खुद यही साहिल की पत्नी इकलौती बेटी हो गई एक तरीके से हम देख सकते हैं।
आ, ये भी हो सकती है, कोई दूसरी बेटी भी हो सकती है, पर दूसरी बेटी कैसी होगी, ध्यान रखो इकलौती बेटी का मतलब है केवल एक ही बेटी है इसकी माँ को, और कौन है वो, वो बेटी तो यही होगी ना खुद, ठीक है, साहिल की पत्नी। फिर आगे बोला है आपकी बहन के भाई की भाभी है। अब आपकी जो ये सेंटेंस यहाँ से स्टार्ट हुआ है, आपकी बहन के भाई की भाभी है, यहाँ पर आपकी यानी कि हम कभी बात करते हैं तो जैसे मैं आप सभी से बात कर रही हूँ तो मैं कह रही हूँ आपका भाई, इसका मतलब क्या है, मैं जो मेरे साथ है जिससे मैं बात कर रही हूँ उससे मैं कह रही हूँ कि आपका भाई, ठीक है। इन्होंने बोला आपकी बहन, यानी कि ये जो यहाँ पर हमें ऊपर जो ये महिला दिखाई गई थी, ये लेडी दिखाई गई थी, इसको बोल रहा है ये साहिल बोल रहा है कि आपकी बहन, यानी कि इस महिला की जो बहन है उसका भाई जो है उसकी भाभी है, ठीक है। कौन है ये, इसकी पत्नी है वो, किसकी भाभी है, इस महिला के बहन के भाई की भाभी है, ठीक है। इसका मतलब अगर हम देखें इस महिला की, तो यहाँ पे हम बना देते हैं इसका एक अलग सा चार्ट जिसमें हमें समझ में आएगा, यानी कि इस महिला की, ठीक है, ये महिला है, इसका जो बहन है उसका जो भाई है उसकी भाभी है, यानी कि ये जो भाई है इसकी भाभी है, यानी कि इसका एक और भाई होगा जिसकी पत्नी होगी कोई, ठीक है, जिसकी पत्नी होगी कोई, तो वो जो है वो कौन लगेगी इस महिला की, आप खुद ही सोच के बताओ। देखो ये इसकी बहन है, ठीक है, इस ये जो लेडी है इसकी बहन ये है और इसका भाई ये है, इनडायरेक्टली इस लेडी का भाई ये हो गया। अब लेडी के भाई की भाभी जो है वो इस लेडी की भी तो भाभी लगी, ठीक है भाई लगी, बिल्कुल लगी। और ये भाभी किसको इंट्रोड्यूस करा रहे हैं, ये भाभी यही है, साहिल की पत्नी को भाभी बोला गया है, ओके। तो यानी कि ये जो लेडी है इनडायरेक्टली अगर हम देखें तो ये जो लेडी है वो साहिल की बहन हो गई है ना, साहिल की बहन कौन हो गई, ये जो है लेडी हो गई। अब यहाँ पे देखो नेक्स्ट यहाँ पर लाइन पे इन्होंने लिखा है महिला का पति साहिल से किस प्रकार से संबंधित है, यानी कि लेडी का जो पति है, ये जो लेडी है शादीशुदा है, ओके, आ, हम्म, ये जो लेडी है शादीशुदा, और ये जो हम बनाते हैं ना एरो, ये शादी को दिखाने के लिए होता है, दोनों तरफ से रिलेशन होता है, इसलिए इस तरीके से दोनों तरफ एरो लगते हैं, ओके। तो ये इसका जो पति है, यानी बॉक्स बना दिया मैंने क्योंकि मेल होगा कोई ना कोई, इसका जो पति है वो साहिल से किस तरीके से संबंधित है, तो साहिल से संबंध पूछा गया है, ये जो साहिल का संबंध इससे किस तरीके से है, इस तरीके से। तो यहाँ पे बोला गया महिला के पति का साहिल से क्या संबंध है, जो पहले जिसके बारे में पहले बोला जाता है उसका हमें बताना होता है। जैसे महिला का पति, यानी कि इस लेडी का जो ये पति है इसका संबंध साहिल से किस प्रकार है, तो ये कौन लगेगा, इस साहिल का जीजा लगेगा, ओके, तो ब्रदर इन लो लगेगा, तो ये बात ध्यान रखनी है, जीजा लगेगा। तो देखो भाई यहाँ पे जो ऑप्शन है आपका कहीं पर भी जीजा नहीं दे रखा है। मैं यहाँ पे आपको बता दूँ इन्होंने ट्रांसलेट करते टाइम जो है साला जो है लिख दिया है, ब्रदर इन लॉ को साला भी बोलते हैं और जीजा भी बोलते हैं, तो आपको ध्यान रखना है कई बार ये छोटी छोटी मिस्टेक्स जो है हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स को देखनी पड़ जाती है क्वेश्चन पेपर में भी, तो ये इसीलिए मैंने ये एग्जाम्पल डाला है यहाँ पर कि इस तरीके से आपको क्या ध्यान रखना है। इंग्लिश मीडियम का जो क्वेश्चन पेपर है उसमें ध्यान रखना है कि उसमें ब्रदर इन लो लिखा है, अगर लिखा है तो उसी ऑप्शन को करेक्ट कर दो, ठीक है। क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, यही वाला जो क्वेश्चन है इसमें देखो यहाँ पर लिखा है brother in law. Brother in law का मतलब साला भी होता है हिंदी में और जीजा भी होता है इसका मतलब, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जीजा ठीक होगा आंसर, तो यहाँ पर आपका ब्रदर इन लो यानी कि सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो गया है। तो मेरे को ये बताओ कि आपको ये क्वेश्चन किस तरीके से समझ में आया, आसानी से समझ में आ गया या नहीं आया, मुझे कमेंट बॉक्स में अब आप सभी को ये बताना है। चलिए फटाफट नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। मैं अपनी तरफ से आपके लिए अच्छे सारे क्वेश्चन लेकर आई हूँ और अभी तो ये सीरीज़ काफ़ी चलने वाली है अगर आप सभी मेरा साथ देंगे तो। और मेरे को पता है अभी तक कुछ स्टूडेंट्स ने लाइक नहीं किया है। देखो लाइक जिस अकॉर्डिंग आएंगे, जिस अकॉर्डिंग व्यूज़ आएंगे, उसी अकॉर्डिंग वीडियोज़ आएंगी, है ना। तो अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन किस टाइप का क्वेश्चन है, सबसे पहले तो कमेंट बॉक्स में ये बता दो मुझे किस टाइप का क्वेश्चन है, मुझे बताओ, ठीक है। फटाफट बताना मुझे ये सेकंड क्वेश्चन आपका किस टाइप का क्वेश्चन है। अब देखो इसमें लिख रखा है इफ पी प्लस में क्यू, ठीक है, दूसरा रंग ले लेते हैं हम, कलर दूसरा ले लेते हैं। इन्होंने बोला अगर P प्लस में Q का मतलब इन्होंने बताया P जो है ब्रदर है किसका, Q का, ओके। इस तरीके से इन्होंने मतलब बताया। फिर पूछा है लास्ट में क्या रिलेशन है, ये आपका ब्लड रिलेशन का ही क्वेश्चन है, ये बात आपको ध्यान रखनी है, ओके। ये कौन सा क्वेश्चन है आपका, ब्लड रिलेशन का ही क्वेश्चन दे रखा है। अब देखो यहाँ पर जो है जिन बच्चों ने ब्लड रिलेशन बताया है वो बिल्कुल सही बताया है। अब देखो यहाँ पर बोला है इन्होंने P प्लस में Q का मतलब ये है, ठीक है, P इंटू में Q का मतलब ये है, ठीक है, P माइनस Q का मतलब ये है। और फिर उन्होंने पूछा है हमसे कि कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिससे हमें शो हो रहा है आई जो है नाइस है किसकी, के की। अब नाइस का मतलब क्या होगा यहाँ पर, नाइस का मतलब ये हो जाएगा कि या तो ये भांजी है के की या फिर क्या है ये भतीजी है, यानी कि आई जो है वो क्या होगी, फीमेल होगी। ये बात ध्यान रखनी है किस ऑप्शन से हमें ये नज़र आ रहा है इसका रिलेशन। तो फटाफट से सबसे पहले तो सारे ऑप्शन चेक करने पड़ते हैं हमें इसमें, इस तरीके से अगर आता है तो। तो एक चीज़ समझनी है आपको, ये क्वेश्चन हार्ड क्वेश्चन में होता है ब्लड रिलेशन के। तो देखो एक चीज़ समझनी होती है हमें, सबसे पहले तो हमें हिंट मिल गई है कि आई जो है क्या होगी, फीमेल होगी, ठीक है, फीमेल होगी। तो यानी कि जिस ऑप्शन में आई को मेल दिखा रखा है वो ऑप्शन कट हो जाएगा, ठीक है। दूसरी बात आपको ध्यान रखना है, जब भी हमें इस तरीके से दिया जाए, अगर लास्ट में आई दे रखा हो, किसी भी ऑप्शन में लास्ट में इस तरीके से दे रखा हो जिसके बारे में पूछ रखा है, जैसे आई के बारे में पूछ रखा है, अगर वो लास्ट में दे रखा है तो उसका जो है मेल या फीमेल हमें पता नहीं चलेगा। समझ में आई बात? तो वो ऑप्शन कट हो जाएगा। जैसे कि अगर ऑप्शन लास्ट वाले की बात करूँ तो यहाँ पर आई दे रखा है लास्ट में और इसका हमें जेंडर नहीं पता चलेगा, इसलिए ऑप्शन कट हो जाएगा, क्योंकि हमें तो फीमेल चाहिए ना आई, तभी तो हम बताएंगे वो नाइस है, ठीक है। तो इसलिए हमारा जो लास्ट वाला ऑप्शन है वो कट हो जाएगा। कैसे चेक करेंगे, अब देखो यहाँ पे लिखा है जेड माइनस आई है ना, तो देखो जेड माइनस आई यानी कि P minus Q, P minus Q का मतलब इन्होंने बताया P is the sister of Q, P जो है बहन है किसकी, Q की। ओके, तो Z माइनस आई का मतलब क्या है, Z जो है बहन है किसकी, I की। अब I जो है इसमें मेल भी हो सकता है I, ठीक है, और यानी कि ये भाई भी हो सकता है और ये बहन भी हो सकती है, मेल भी हो सकता है, फीमेल भी हो सकता है, फीमेल भी हो सकती है। तो इसलिए हमें आई का जेंडर यहाँ पे नहीं पता चला है, इसलिए ये ऑप्शन से कट हो जाएगा। तो इसी तरीके से हमें ऑप्शन जो है कौन से ऑप्शन गलत है सबसे पहले वही निकाल लो, फिर आपको इजी हो जाएगा क्वेश्चन सॉल्व करने में। अब देखो यहाँ पर जैसे कि आप सभी देख ही रहे हैं, अगर मैं फर्स्ट ऑप्शन को चेक करने की कोशिश करूँ तो देखो यहाँ पर K प्लस में Y, K प्लस में Y यानी कि ये P प्लस में Q का मतलब यहाँ पे बोला है P जो है, एक बात ध्यान और रखनी है, जब P प्लस में Q ये दे रखा है ना इस तरीके से, और फिर बता रखा P जो है ब्रदर है Q का, इस तरीके से बता रखा है इन्होंने तो हमें क्वेश्चन में, तो ध्यान रखना है जो ये इस तरीके से दे रखा है अगर वो P से स्टार्ट ना होकर यहाँ पर Q से स्टार्ट हो गया ना, तो इसी से आपका जो आंसर है वो चेंज हो जाएगा। कैसे, इसका मतलब हो जाएगा अगर यहाँ पर लिख दिया Q is the brother of P, तो इसका मतलब क्या है, Y is the brother of K, ठीक है, ना कि K is the brother of Y, Y भाई हो जाएगा, ठीक है, और K जो है K के बारे में पता नहीं चलेगा। तो इस तरीके से होता है, मेरे ख्याल से बात समझ रहे होगे आप सभी। अब देखो K प्लस में Y यानी कि P प्लस में Q एज इट इज़ दिखाई दे रहा है हमें, तो इसका मतलब इन्होंने बताया है P जो है भाई है किसका, Q का, तो यहाँ पे मैंने ब्रदर के लिए B लिख दिया, ब्रदर, ओके। फिर यहाँ पे लिखा है इन्होंने Y into I, Y into I का मतलब इन्होंने क्या बताया है यहाँ पे, P जो है फादर है Q का, तो यहाँ मैंने F लिख दिया, जहां पर भी इंटू वगैरह के साइन है उसके ऊपर ही लिख दो आप, ठीक है, तो जिससे आपको आइडिया लग जाएगा। ये इजी होता है सॉल्व करना, वरना आप जो है ब्लड रिलेशन का जो एक तरीके से डायग्राम है वो बनता है वो अभी बना के चेक कर सकते हैं, बट सारे ऑप्शंस के डायग्राम बनाने बैठोगे तो टाइम लग जाएगा, इसलिए जो ऑप्शन आपको करेक्ट लगे उसी का डायग्राम बनाकर एक बार रीचेक कर सकते हो। अब देखो आई माइनस जेड यानी कि P माइनस जेड का मतलब इन्होंने यहाँ पर हमें बताया कि P जो है सिस्टर है किसकी, Q की, तो यहाँ पे मैंने सिस्टर के लिए S लिख दिया। अब देखो यहाँ पर जो है इसका मतलब क्या है, Z जो है यहाँ पे बोला P is the sister of Q, यानी कि एक मिनट एक मिनट, ये S हो गया। अब देखो I Z जो है P is the sister of Q, तो देखो लास्ट से स्टार्ट करेंगे, इसका मतलब है Z की बहन I है, ठीक है, और I के जो फादर हैं वो क्या है, Y हैं, I के फादर Y हैं, और Y का जो भाई है वो B है। तो इस अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो यहाँ पे सिस्टर यानी कि आई जो है सिस्टर है, इसका मतलब ये फीमेल है, ये तो चेक हो गया हमारा, तो ये ऑप्शन हम चेक कर सकते हैं। अब देखो यहाँ पे जो है बोला गया है, अगर हम नॉर्मली देखें तो Z की बहन आई है, आई के पिता कौन है, Y है, और Y का भाई कौन है, Y का भाई K है। तो Y का जो भाई यानी कि I का, I के फादर कौन हो गए, Y हो गए।
आई के फादर वाई हैं, ठीक है, और इनका भाई कौन है, के है, और के की ये भतीजी लग सकती है, है ना, और भतीजी यानी कि नाइस, तो ये अपना ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो गया। इस अकॉर्डिंग हमें देखना होता है। हमें देखो बस यहाँ पर ये जो जेड का हमने देखा ना, वो केवल हमने ये देखा कि ये मेल है या फीमेल है आई, इस अकॉर्डिंग हमने जेड तक देखा, तो इस अकॉर्डिंग अपना ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट हो गया। तो इस अकॉर्डिंग हमें देखना होता है ये। अब देखो इसी तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो दे रखा है वो आप सभी के लिए मैंने एक क्वेश्चन छोड़ा है यहाँ पे, आप सभी इसका आंसर बताओगे और कमेंट बॉक्स में मुझे इसका आंसर दोगे। क्यों? क्योंकि आप सभी का होमवर्क है। फटाफट से देखो, अभी ये क्लास खत्म नहीं हुई, अभी और भी क्वेश्चन आएंगे। ये एक मैंने ऐसा क्वेश्चन रखा है जो एज इट इज़ ऊपर वाले जैसा ही क्वेश्चन है। तो फटाफट से मेरे ख्याल से स्क्रीनशॉट तो ले लिया होगा आप सभी ने, इतने समझदार तो हो ही आप सभी। तो फटाफट से इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है और ये किस टाइप का क्वेश्चन है रीजनिंग में, मुझे कमेंट बॉक्स में ये भी बताना है आप सभी को। देखो यहाँ पे लिखा है one morning Kiran and Kushal were sitting opposite to each other, ठीक है, ये बैठे हैं एक दूसरे के विपरीत बैठे हैं। कौन? किरण और कुशल, जो कुशल है वो एक दूसरे के अपोजिट बैठे हैं। फिर उन्होंने बोला है it was observe that Kiran shadow fell to his right, which direction was he facing. अगर ये भी देखकर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि किस टाइप का क्वेश्चन है तो इसका मतलब आप बहुत ज़्यादा पीछे चल रहे हो रीजनिंग में। डायरेक्शन का क्वेश्चन है भाई ये, डायरेक्शन का। मेरे ख्याल से आप सभी ने आंसर दिया होगा। मेरे हर क्वेश्चन का आंसर दो फटाफट, क्योंकि आप सभी का टेस्ट ले रही हूँ मैं एक तरीके से कि आपको पहचान है या नहीं है मेरे स्टूडेंट्स को क्वेश्चंस की। अब देखो यहाँ पे बोला किरण और कुशल बैठे हैं और जो एक दूसरे के अपोजिट बैठे हैं, विपरीत बैठे हैं। अब यहाँ पे बोल रखा है किरण की जो शेडो है वो क्या है, आ, वो राइट है। किसके राइट में है? कुशल की शेडो के राइट में है। तो कौन से डायरेक्शन में? इन क्वेश्चन को मैं चुटकियों में सॉल्व करने का तरीका आपको बता देती हूँ किस तरीके से करना। सबसे पहली बात हमें देखना है कि ये कब बैठे हैं, मॉर्निंग में बैठे हैं और ये शेडो वाला क्वेश्चन है, ये चीज़ समझ में आ गई। सबसे पहली बात ये शेडो वाला क्वेश्चन है डायरेक्शन के अंदर, मॉर्निंग में बैठे हैं, सुबह बैठे हैं। एक बात समझ में लो, देखो सुबह जब सूरज निकलता है हमारी ये डायरेक्शन होती है नॉर्थ, ठीक है, ईस्ट, वेस्ट एंड साउथ, ठीक है। न्यूज़ करके भी याद कर सकते हो आप, किस तरीके से न्यूज़ करके याद करोगे डायरेक्शन को। देखो N E W S news, okay, इस तरीके से। अब देखो यहाँ पे जो है आपका जो सूरज निकलता है कौन सी डायरेक्शन में निकलता है, हम कहते हैं ना सूरज पश्चिम से थोड़ा निकला आज, तो इसका मतलब सूरज पूर्व दिशा से निकलता है, यानी कि ईस्ट से निकलता है। तो सूरज जो है ईस्ट में निकला है, यानी कि सूरज हमारा सूरज देवता इस साइड निकले अपने, ओके। तो ये चीज़ समझ में आ गई। जब सूरज हमारे ईस्ट में निकलते हैं तो हमारी परछाई हमेशा याद रखना है उसके अपोजिट ही पड़ती है, यानी कि अगर कोई यहाँ पे फेस करके खड़ा है, इसका मतलब कोई यहाँ पर फेस करके ऊपर की तरफ फेस करके खड़ा है तो उसकी परछाई इस तरीके से यहाँ पे ही पड़ेगी। ये बात आपको ध्यान रखनी है। यहाँ पर सूरज की चमक पड़ रही है और उसकी परछाई, उसके शेडो उसके जो है बिल्कुल अपोजिट बनेगी, पीछे की तरफ बनेगी, ओके।
ये चीज़ समझ में आ गई। अब मॉर्निंग के बारे में बात कर रखी है, किरण और कुशल अपोजिट डायरेक्शन में खड़े हैं, ठीक है, अपोजिट डायरेक्शन में फेस करके खड़े हैं, यानी कि दोनों का फेस आमने सामने नहीं है। इसमें दो चीज़ें बनती है, या तो फेस आमने सामने होता है, अब ये वाली चीज़ तो उन्होंने मना कर दी, उन्होंने बोला अपोजिट डायरेक्शन, यानी कि एक का फेस ऊपर है तो एक का फेस नीचे की तरफ है। अब किसका फेस, ये तो बात हमें समझ में आ गई। देखो मॉर्निंग है, सूरज देवता हमारे यहाँ पर हैं, ठीक है। अब देखो एक का फेस ऊपर की तरफ है और एक का फेस नीचे की तरफ है। अब किसका फेस नीचे की तरफ है और किसका फेस जो है ऊपर की तरफ है, ये हमें कैसे कै, सॉरी कैसे पता चलेगा। अब देखो भाई क्वेश्चन से ही हमें जो है ये समझ में आएगा। एक का फेस ऊपर है, एक का नीचे है और ये सूर्य देवता है अपने, ओके, इस तरीके से। अब देखो यहाँ पे बोला है इन्होंने, it was observe that Kiran's shadow fell to his right, यानी किरण की जो परछाई है वो राइट में पड़ रही है। किसकी राइट में? कुशल के राइट में पड़ रही है, कोई दूसरा व्यक्ति तो नहीं है ना यहाँ पे, कुशल ही है और उसके राइट में पड़ रही है। एक और चीज़ भी उन्होंने आगे बोल दी, which direction was he facing, किसका फेस की बात कर रखी है, विच डायरेक्शन जिसकी बात अभी यहाँ पे हुई है, हिज, कौन, हिज किसके लिए यूज हुआ है, कुशल के लिए यूज हुआ है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे किरण की जो शेडो है कुशल के राइट में पड़ रही है। एक चीज यहाँ पे ध्यान रखनी है आपको, जब हमारा फेस ऊपर की तरफ होता है तो हमारा राइट डायरेक्शन कहाँ पर होगा, ये अपना राइट हो जाएगा, ये अपना लेफ्ट हो जाएगा, ये बात ध्यान रखनी है। और जब लेफ्ट की तरफ होते हैं तो इसका अपोजिट हो जाता है, राइट अपना किस साइड होगा, राइट अपना इस साइड होगा और लेफ्ट अपना इस साइड होगा, इस तरीके से होता है। ओके, ये चीज समझ में आई। अब चलो यहाँ पे देखते हैं, अगर मैं यहाँ पे कुशल को, कुशल के राइट में किरण की परछाई है, कुशल का राइट, कुशल को अगर मैं यहाँ बिठा दूं तो इसका राइट तो इस साइड हो जाएगा, ठीक है। कुशल के राइट में किरण की परछाई है, है ना, तो इसका मतलब जो है कुशल के राइट में किरण की परछाई है और उसका अपोजिट होना चाहिए। कुशल के राइट में जो है किरण की परछाई, यानी किरण की परछाई इस साइड आएगी। अगर मैं यहाँ पे किरण को यहाँ पर बिठा दूँ तो आपको पता है किरण की परछाई इस साइड तो कभी भी नहीं आएगी। क्यों नहीं आएगी? क्योंकि सूर्य देवता की जब जो है किरणें पड़ती हैं, सूरज जो है जब निकलता है उसकी किरणें पड़ती हैं तो परछाई हमेशा इस साइड बनती है, ठीक है, इस साइड बनती है, ठीक है। तो इसका मतलब हमें समझ में आया किरण जो है कभी भी इस वाले जो ये सिचुएशन दी है उसमें नीचे नहीं बैठेगी, ठीक है, किरण यहाँ पे नहीं बैठ पाएगी। अब देखो अगर मैं यहाँ पे ये है और ये अपोजिट करके बैठे, अगर यहाँ पे मैं कुशल को बिठा दूँ, कुशल को बिठा दूँ तो कुशल के राइट में, कुशल का राइट कौन सा होगा, अब इसका अपोजिट हो जाएगा। अगर ऊपर देखें तो ये राइट होता है, बट नीचे देखें तो ये वाला राइट हो जाएगा क्योंकि इसका मुंह नीचे की तरफ है, है ना। कुशल का राइट कौन सा हो जाएगा, कुशल का राइट ये वाला है, ठीक है भाई। इसके राइट में यानी किरण को ऊपर बिठा देते हैं, किरण को जब मैंने ऊपर बिठाया तो यहाँ पर इसकी परछाई पड़ रही है और यही चीज़ जो है हम कहते हैं कि सूरज की जब जो किरणें पड़ती हैं तो जो व्यक्ति इस तरीके से बैठा है उसकी परछाई यहाँ पर ही बननी चाहिए, और इस तरीके से कुशल की परछाई भी इस साइड बन जाएगी और किरण की भी इस साइड बन जाएगी। अब पूछा है कि कुशल जो है फेस किस तरफ करके बैठा है, ये साउथ की तरफ करके बैठा है। तो देखो भाई आंसर आपका बी हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट, ये साउथ की तरफ फेस करके बैठा है। ये मुझे समझाने में टाइम लगा आपको, बट मैंने चुटकियों में निकाल सकती हूँ इसको। अब चुटकी बजाने के लिए भी काम करना पड़ेगा, हाथ हिलाना पड़ेगा और लाइक करना पड़ेगा। वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। ये मैं इसलिए बोल रही हूँ बार बार क्योंकि आप सभी स्टूडेंट्स ये बात ध्यान रखो, सीरीज़ हम कंप्लीट कराएंगे, आपका सिलेक्शन करवाएंगे, उसके लिए हमें भी तो थोड़ी सी वो जो अप्रिशिएट जो है वो मिलना चाहिए, है ना। फटाफट करूँ। आप देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसे ऐसे क्वेश्चन लेकर आई हूँ जिससे आपके कॉन्सेप्ट भी क्लियर होते हुए चलेंगे। अब यहाँ पे पूछा गया है हमसे, और ये कौन से टाइप का क्वेश्चन है। सबसे पहली बात तो मैं हर क्वेश्चन में आपसे यही पूछूंगी ये कौन से टाइप का क्वेश्चन है, क्यों मुझे जानना है मेरे स्टूडेंट्स कितना जानते हैं, है ना। और देखो इन क्वेश्चन में मैं आपका कंसेप्ट भी क्लियर करवा रही हूँ, और कंसेप्ट जब क्लियर होता है ना तो हमें क्वेश्चन आ जाते हैं। प्रैक्टिस करनी पड़ेगी आपको अपनी तरफ से भी, मैं भी करवाऊंगी, आपको खुद भी करनी है। आप देखो कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो रहा है, क्वेश्चन भी सीख रहे हो आप, और मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस हो रही है, है ना। अब देखो यहाँ पे ये है आपका डायरेक्शन का क्वेश्चन, ओके। अब इन्होंने बोला है गीता जो है गोज फाइव किलोमीटर वेस्ट। सबसे पहले तो आपको डायरेक्शन का पता होना चाहिए, जब भी डायरेक्शन वाले क्वेश्चन आते हैं तो ये बात ध्यान रखो, अ, इस तरीके से प्लस बना लिया, ऊपर नॉर्थ होता है अपना, यहाँ पे नॉर्थ है, मेरे हाथ कैसे चलने शुरू हो गए ठंड की वजह से, यहाँ पे अपना नॉर्थ है, ठीक है, नीचे साउथ होता है, अपोजिट में नॉर्थ के अपोजिट साउथ है। ईस्ट वेस्ट में कंफ्यूजन होती है, ध्यान रखना ईस्ट इस तरफ होता है और वेस्ट अपना इस साइड होता है, इस तरीके से होता है। अब इन्होंने बोला गीता, गीता जो है वेस्ट की तरफ चल रही है, यानी कि गीता यहाँ पर कहीं है, वो वेस्ट की तरफ चल रही है, फाइव किलोमीटर चली। अब मुझे थोड़े से बड़े एरिया में ही बनाना पड़ेगा, क्यों भाई, क्यों मैंने ऐसा बोला, क्यों भाई मुझे इसके लिए वो चाहिए ना थोड़ा बड़ा पेज। देखो भाई गीता ने चलना शुरू किया, मानो गीता ने यहाँ से चलना शुरू किया वेस्ट की तरफ, ये पाँच किलोमीटर गई, ओके। फिर उन्होंने बोला then he turns left, west की तरफ गई है ना, सॉरी सॉरी सॉरी, वेस्ट की तरफ, आप सभी भी नहीं बता रहे हैं, देखो वेस्ट की तरफ यहाँ पे गई, पाँच किलोमीटर गई, ओके गई है वेस्ट की तरफ। फिर ये पूछ रहे हैं कि फिर इन्होंने बोला फिर वो लेफ्ट मुड़ती है, देन टर्न्स लेफ्ट। अब इसका लेफ्ट क्या होगा, लेफ्ट जो है आप देखो इसका लेफ्ट जो है नीचे वाला होगा, है ना। यहाँ पर ये दस किलोमीटर चल पड़ी, ओके भाई दस किलोमीटर चला देते हैं इसको, चल गई। फिर ये बोल रहे हैं देन शी टर्न्स राइट, उसके बाद वो राइट लेती है। जब नीचे से राइट लेती है तो मैंने बताया है ऊपर से अगर हम राइट लेंगे तो ये राइट पड़ जाएगा, बट नीचे की तरफ की बात करें तो अपोजिट हो जाता है। तो नीचे का राइट इस साइड है और कितना चल रही है ये पाँच किलोमीटर चल रही है राइट लेकर। अब देखो इसको चला दिया हमने पाँच किलोमीटर।
ठीक है भाई। इसके बाद बोला then she turns right and goes ten kilometre. फिर वो दोबारा से राइट ले रही है, इसको ज़्यादा राइट लेने का शौक है, इसको राइट दिलवाई देते हैं अब हम। देखो वो दोबारा से राइट ले रही है और दस किलोमीटर चल रही है। अब इसमें जो है वो राइट लेगी, यानी कि वो ऊपर की तरफ जाएगी। और ये कैसे पहचानेंगे, ये एक मैं कंसेप्ट बताऊंगी आपको, इसको याद करने का बड़ी आसानी से कर सकते हो, डायरेक्शन में कभी गलती नहीं करोगे अगर मैंने आपको बता दिया। अभी नहीं बता सकती क्योंकि मैं अपने हाथ कैसे दिखाऊँ आप सभी को, उसके लिए एक शॉर्ट वीडियो आएगी उसमें मैं आपको बता दूंगी, ठीक है। इसमें देखो वो जो है दस किलोमीटर चली, अब मैंने उतना ही चलाया है इसको, देखो क्योंकि आपको ध्यान रखना है दस किलोमीटर ये लाइन है तो ये लाइन भी उतनी ही लंबी होनी चाहिए, तो दस किलोमीटर चल गई है, ठीक है भाई। इसके बाद बोला at what distance she from the starting point, starting point से वो कौन से आ, कितना जो है डिस्टेंस उसने कवर किया है। ये डिस्टेंस और डायरेक्शन वाले क्वेश्चन होते हैं, ओके। तो इसमें जो है कितना स्टार्टिंग पॉइंट, इसका पॉइंट स्टार्टिंग ये ये है, ठीक है, ये वाला स्टार्टिंग पॉइंट है इसका। अगर मैं देखूं यहाँ से यहाँ तक पाँच किलोमीटर है, ठीक है भाई, और यहाँ से यहाँ तक का भी ये पाँच किलोमीटर है, यानी कि ये वाली लाइन भी पाँच किलोमीटर है, ठीक है भाई। इन दोनों को प्लस कर दिया, निकल के आया दस किलोमीटर, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया दस किलोमीटर। अब देखो हमसे इस तरीके से भी पूछ सकते हैं कि ये जो है अपने स्टार्टिंग पॉइंट से कौन सी डायरेक्शन में है, तो कौन सी डायरेक्शन में है ये बनाकर देख लो यहीं पर फटाफट। कैसे देखेंगे, फटाफट देखते हैं, मैं बताती हूँ आपको। देखो हमें क्या करना है, जो स्टार्टिंग पॉइंट वाला ये है इसको बिल्कुल ये लास्ट पॉइंट, ये लास्ट पॉइंट है इसका और ये स्टार्टिंग पॉइंट है, मिला दो। अब देखो इस तरीके से यहाँ पे जो है मैंने ये ड्रॉ कर लिया और ये मैंने प्लस का साइन जो है यहाँ पे इस तरीके से बना लिया। रुको दूसरे कलर से बनाकर बताती हूँ। अब देखो इस तरीके से मैंने इसको थोड़ा और आगे बढ़ा दिया इस तरीके से, ये नॉर्थ हो गया, ठीक है, ये इसका ईस्ट हो गया, ये साउथ हो गया और ये वेस्ट हो गया। तो ये वेस्ट में टेन किलोमीटर है, तो इसका मतलब यहाँ पे टेन किलोमीटर इसका आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको करने हैं क्वेश्चंस। चलो भाई आगे चलते हैं। देखो टाइम ज़्यादा बढ़ रहा है बट कोई बात नहीं, जब मॉक टेस्ट की बात होगी तो मॉक टेस्ट ही करके चलेंगे। अब देखो अगला क्वेश्चन कौन सा है और कौन से टॉपिक से पूछा गया है, मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ। देखो भाई कोई नाइंसाफ़ी नहीं होनी चाहिए अपने साथ, अपने साथ धोखा मत करना, किसी के साथ भी धोखा कर लो पर खुद के साथ धोखा मत करना। यानी कि जो क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है उसका आंसर आप सभी मुझे बताना, क्यों? क्योंकि अगर नहीं बताओगे तो खुद से धोखा कर रहे हो यहाँ पर आप। आप देखो भाई यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है ये भी आपका डायरेक्शन से ही दिया गया है, ठीक है। अब डायरेक्शन का ये होता है एंगल वाला क्वेश्चन। ये मैंने डायरेक्शन के हर टाइप के क्वेश्चन यहाँ पे इंक्लूड इसलिए करे हैं कि आप एक डायरेक्शन का कंसेप्ट यहाँ पर समझ लो, ठीक है भाई। इसमें कुछ और कंसेप्ट भी होते हैं, वो मैं आपको बताऊंगी अगर मैं सेपरेट वीडियो लेकर आऊंगी तो। आप चाहते हैं क्या मैं सेपरेट वीडियोस लेकर आऊँ, बता देना मुझे। आप देखो अब देखो भाई यहाँ पर है अक्षरा जो है उसने फेस किस साइड का रखा है, साउथ की तरफ। ये अक्षरा जो है वो सीरियल वाली अक्षरा नहीं है, ठीक है। अब देखो ये थोड़ा मजाक इसलिए है कि आप सभी बोर ना हो, क्यों 28 मिनट की वीडियोस अभी ऑलरेडी हो चुकी है, तो बोर नहीं होना है। और आप सभी देख रही हो मैंने 7 बजे बोला था आपको वीडियो आएगी, तो मैं देखो यहाँ पर अभी आधे घंटे पहले ही आपके लिए वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ। आप देखो यहाँ पर अक्ष, जो अक्षरा है वो साउथ की तरफ फेस करके खड़ी है। फिर ये मैं क्वेश्चन बड़ी चुटकियों में आपको करवा सकती हूँ, बस आपको ध्यान रखना है। इसमें बोला जाता है क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज। अब इसको कैसे करोगे, आप अपनी घड़ी को देखो अभी और अभी रट लो। क्लॉकवाइज में क्या होता है, घड़ी इस तरीके से चलती है, है ना, हमारी जो सुई होती है वो इस तरीके से चलती है ना, ये हो जाएगा क्लॉकवाइज, ओके, ये बात ध्यान रखनी है। और एंटी क्लॉकवाइज कैसे याद रखोगे, क्लॉकवाइज तो ये हो गया, ठीक है, और एंटी क्लॉकवाइज इसका उल्टा हो गया, इस तरीके से उल्टी जो है एंटी क्लॉकवाइज चलती है अपनी, ये बात ध्यान रखनी है। आप देखो इसमें बोला है अक्षरा का जो फेस है साउथ की तरफ है, ये जो है 45 डिग्री जो है मुड़ती है किस उसमें डायरेक्शन में, क्लॉकवाइज में। फिर ये 120 डिग्री जो है एंटी क्लॉकवाइज जो है डायरेक्शन में मुड़ती है। फिर इन्होंने बोला in which direction she facing now, अब उसका जो फेस है वो किस साइड है, ये बोला इन्होंने। अब देखो इसमें कुछ नहीं करना होता, इसमें जितने भी नंबर दे रखे हैं एक बात ध्यान रखनी है, अगर क्लॉकवाइज के जितने नंबर दे रखे हैं इसमें, जैसे एक 45 डिग्री बोल दिया इन्होंने, मानो इन्होंने बोला कि ये दोबारा से जो 90 डिग्री क्लॉकवाइज दोबारा से मुड़ गई, ठीक है, तो हमें जितने भी क्लॉकवाइज वाले दे रखे होंगे उसे प्लस कर देना आपस में, ठीक है, और जितने एंटी क्लॉकवाइज वाले बोल रखे होंगे उनको प्लस कर देना आपस में, और फिर इन दोनों को माइनस कर देना, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। फिर दूसरी बात ध्यान रखनी है आपको कि जो क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज में से हम किसको, जो आंसर आएगा उसमें से हम किस किस तरफ घुमाएंगे उसको, आपको ध्यान रखना है। जो नंबर सबसे बड़ा होगा, जैसे कि यहाँ पे 45 डिग्री छोटा है और 120 डिग्री बड़ा है, इसलिए मैं एंटी क्लॉकवाइज में इसको घुमाऊंगी लास्ट में, यानी कि अभी आपको समझ में आने वाला है। देखो भाई इसमें क्या करना होता है, 120 डिग्री, अब 120 डिग्री में से मैं 45 डिग्री को माइनस करने वाली हूँ, ठीक है। देखो 10 में से 5 गया, 5 आ गया, ठीक है, यहाँ पे 11 में से आपके अगर 4 जाते हैं तो 7 आ जाएगा, 75 डिग्री, तो 75 डिग्री है। अब देखो 75 डिग्री आपका किस तरीके से बन सकता है, इसमें जो है आपका जब ये होता है तो इसमें एंगल आपके डायरेक्शन में किस तरीके से बनते हैं, ये हो गया आपका 90 डिग्री, ठीक है भैया 90 डिग्री हो गया। मैं साउथ से समझा देती हूँ क्योंकि आपको दिक्कत होगी फिर। देखो ये हो गया 90 डिग्री, ठीक है भाई 90 डिग्री हो गया, ये हो गया 30 डिग्री, इसमें 30 डिग्री बन गया, ये हो गया 60 डिग्री और ये हो गया आपका 90 डिग्री, है ना। यानी कि आपका 90 डिग्री किस तरीके से, 90 डिग्री बनने के लिए उसमें 30 डिग्री भी आता है, फिर प्लस में 30 डिग्री भी कर सकते हैं हम, फिर प्लस में 30 डिग्री भी कर सकते हैं हम। एक चीज़ और कर सकते हैं 90 डिग्री बनाने के लिए हम, 90 डिग्री बनाने के लिए हाथ जाम हो रहे हैं, 90 डिग्री बनाने के लिए आप क्या कर सकते हो, 60 डिग्री प्लस में 30 डिग्री भी कर सकते हो, तो 90 डिग्री बन गया, ठीक है। और क्या कर सकते हैं हम, 45 डिग्री प्लस में 45 डिग्री कर सकते हो, क्या बनाने के लिए, 90 डिग्री बनाने के लिए। अब ये कैसे करेंगे हम, जैसे कि मेरा आया 75 डिग्री। अब देखो 75 डिग्री में मैं क्या कर सकती हूँ, पास वाला यानी कि 60 डिग्री ले सकती हूँ। 60 डिग्री ले लिया, 60 डिग्री का मतलब है दो एंगल हो गए हमारे 30 प्लस में 30 डिग्री के, है ना, और एक बच जाएगा फिर यहाँ पे 15 डिग्री का एक और, है ना, इस तरीके से हो जाएगा। तो ये जो है आपका, तो इसमें जो है आपको ध्यान रखना है, जैसे कि ये साउथ की तरफ थी, अब मेरा आया 75 डिग्री निकल के, ठीक है। अब मुझे कहाँ पर घुमाना है इसको, एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है। क्लॉकवाइज वगैरह भूल जाओ, क्यों सबसे बड़ा यहाँ पर 120 है और इसलिए एंटी क्लोज क्लॉकवाइज घुमा था, तो मुझे 75 डिग्री क्या करना है, एंटी क्लॉकवाइज उसको घुमाना है। अब एंटी क्लॉकवाइज घुमाने के लिए, यानी कि क्लॉकवाइज तो अपना इस तरीके से घुमाते हैं और एंटी क्लॉकवाइज इस तरीके से घुमाते हैं, यानी कि मुझे इस तरीके से इसको घुमाना है। ओके, तो मुझे जो है 75 डिग्री घुमाना है। इसका मतलब 30 डिग्री ये हो गया, 60 डिग्री ये हो गया, और ये होता अपना 90 डिग्री। इसका मतलब 90 डिग्री से थोड़ा सा कम यहाँ पर आएगा ये, ठीक है, क्यों 15 डिग्री और घुमाया ना मैंने, ये इतना देखो, देखो यहाँ पे बात समझो, ये दोनों को मिलाकर ये हो गया 60 डिग्री, और ये वाला जो है मैंने 15 डिग्री और घुमा दिया इसको, ठीक है, इनको प्लस किया 75 डिग्री। अब देखो इसमें 15 डिग्री और भी तो छोड़ना पड़ेगा यहाँ पे मुझे, 15 डिग्री और समथिंग, तो तभी तो जाके 90 डिग्री आएगा। तो इसका मतलब मैं देखूं, अगर मैं इसको साउथ की तरफ फेस है और 75 डिग्री मैं इसको क्या कर रही हूँ, एंटी क्लॉकवाइज घुमा रही हूँ, तो ये कहीं ना कहीं इस तरीके से यहाँ पर आएगा, ठीक है, ये समझ में आ गया, ये साउथ की तरफ है। और देखो एक बात समझो, ये होता है आपका, ये वाला जो है आपका कहाँ पर है, ये ये आपका ईस्ट में है, ठीक है, ये ईस्ट में है, तो यानी कि ये कहीं ना कहीं साउथ और ईस्ट के बीच में आ रहा है ये वाला पॉइंट। ओके, साउथ ईस्ट आपको ध्यान रखना है, ये जो आपकी इसका आंसर आपका साउथ ईस्ट हो जाएगा। पहली बात तो ये हमने ये वाला क्लियर कर लिया ऑप्शन। अब देखो एक बात ध्यान रखनी है इसमें, इस तरीके से होता है आपका, ये नॉर्थ होता है, ये साउथ होता है, ये ईस्ट होता है और ये वेस्ट होता है। अब देखो यहाँ पर जो है, अगर इसके बीच में कहीं पर भी कोई भी आ जाता है तो वो आपका साउथ ईस्ट कहलाएगा। ओके, इसके बीच में कहीं पर भी कुछ भी आ जाता है तो वो आपका नॉर्थ ईस्ट कहलाएगा। ओके, इसके बीच में कहीं पर भी कुछ आ जाता है तो वो आपका नॉर्थ वेस्ट कहलाएगा, और इसके बीच में कहीं पर भी कुछ भी आ जाता है तो वो आपका क्या कहलाएगा, वो साउथ वेस्ट कहलाएगा। ये बात आपको ध्यान रखनी है। ओके, चलिए भैया आगे चलते हैं।
और ये कौन सा था आपका, साउथ ईस्ट था, है ना। आप देखो एक छोटा सा काम करना है आप सभी को, ये Telegram group के बारे में बच्चों को पता नहीं है कुछ स्टूडेंट्स को, और हमारा Telegram group का नाम है yoneek classes, तो इसको कर लो सब्सक्राइब फटाफट। और इसको सब्सक्राइब मतलब नहीं, ज्वाइन करना है, मतलब मेरा बार बार सब्सक्राइब बोल देती हूँ क्योंकि यूट्यूब पे आपको चिल्ला चिल्ला कर बोलना पड़ता है ना सब्सक्राइब करने के लिए, फिर भी नहीं करते हो। अरे भाई कर लिया करो, आपके लिए फ़ायदे के लिए बना रखा है मैंने चैनल, अपने लिए नहीं बना रखा ही, ठीक है। अब देखो आगे चलते हैं, अगला जो क्वेश्चन है इस टाइप का कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन आता है। और देखो मैंने टॉपिक का नाम खुद ही बता दिया, कोई बात नहीं, आप सभी के लिए काम है कि वीडियो को पॉज करो और इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ, ठीक है। फटाफट से करना है काम। अब देखो यहाँ पे जो है, यहाँ पे दे रखा है इंग्लैंड को लिखा गया है इसमें और फ्रांस को लिखा गया है इसमें, तो इसको किस चीज़ में, कौन से कोड में लिखेंगे, ठीक है, ये चीज़ बोली गई है। अब यहाँ पर दिखाई दे रहा है हमें एक चीज़ कॉमन दिखाई दे रही है, देखो ई यहाँ पर आया है, ई यहाँ पर आया है। क्या ई को एक ही नंबर से डिनोट किया गया है? ई को इसमें वन से दिखाया गया है और ई को लास्ट है ना ये, इसमें भी वन से दिखाया गया है, ठीक है। अब देखो एन, एन यहाँ पर है यानी पीछे से तीसरा दो नंबर से दिखाया गया है। अब एन यहाँ पर दूसरा है और इसको भी दो नंबर से दिखाया गया है। तो इसका मतलब मुझे समझ में आ गया कि ये जो वर्ड है इसको हमें क्या करना है, ई एन, एक मिनट ये हाथ काम नहीं कर रहे हैं, ई एन, रुको, N G L A N D, इसके नीचे लिख लो one two three four five two six, इस तरीके के से, ठीक है। तो इस तरीके से जो है इसका मतलब ई का वन है, एन का टू है, जी का थ्री है, इस तरीके से बता रखा है। अब जो हमें इसी तरीके से फ्रांस के भी इसी तरीके से एफ का मतलब सेवन है, आर का मतलब एट है, इस तरीके से बता रखा है। अब हमें क्या करना है, हमें कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, जी लिखो, आर लिखो, ई लिखो, ई लिखो, सी लिखो और ई लिखो। सबसे पहले तो ई का देख लो, ई को वन बोला गया तो वन वन वन। अब सी को क्या बोला गया है, सी फ्रांस में है, सी को नाइन बोला गया, नाइन लिख लिया। जी को क्या बोला गया है, तीसरे नंबर पे देखो तीसरा लिखा है इन्होंने। और आर को क्या बोला है, देखो ये दूसरे नंबर पे आठ लिखा है, तो यही इसका आंसर हो जाएगा three eight one one nine one, three eight one one nine one, option number B correct हो गया। देखा कितना आसान था, ये कोडिंग डिकोडिंग इसी लेवल की आएगी आपकी, ओके। और, और भी तरीके की कोडिंग डिकोडिंग होती है, तो एक टाइप है कोडिंग डिकोडिंग का, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा सा अधूरा आ गया है यहाँ पर। इसमें क्वेश्चन में क्या था मैं आपको ऑरली बता देती हूँ। इसमें बोला गया था हमें ऐसे पांच यहाँ पर खोजने हैं, ये पांच जो दे रखे, मतलब ये जो नंबर दे रखे हैं इसमें से हमें ऐसे पांच खोजने हैं जिसके पहले क्या आए, जिसके पहले सेवन आए और जिसके बाद में क्या आए, जिसके बाद में जो है सिक्स आए, इस तरीके से, ठीक है। ऐसे पांच कितने हैं इसमें जिसके पहले सेवन आ रहा है और जिसके बाद में छः आ रहा है। अब देखो यहाँ पे पाँच दे रखा है ये, बट इसके पहले सेवन नहीं है, ये वाला हम नहीं गिनेंगे, ओके। अब देखो ये वाला देखो, इसमें जो है ये पाँच दे रखा है, इसके पहले सात है बट इसके बाद में छः नहीं दे रखा है, तो ये वाला भी नहीं गिनेंगे।
ठीक है भाई, अब नेक्स्ट देखो कहाँ पर है पाँच, ये रहा पाँच, इसके पहले सात नहीं है, इसके बाद में सात दे रखा है, तो ये वाला भी नहीं गिनेंगे। ये देखो पाँच, इसके पहले और ना बाद में कहीं पर भी कुछ नहीं है। ये देखो पाँच, ये जो पाँच है यहाँ पर हमारा ये वाला, इसके पहले सात दे रखा है और इसके बाद में छः दे रखा है, तो इस वाले को हम काउंट कर लेंगे। ओके, नेक्स्ट देखो फाइव कहाँ पर है, ये है, और इसके पहले और बाद का भी लागू नहीं हो रहा है, तो यानी कि ऐसा नंबर फाइव जो है एक ही है और ये अपना ऑप्शन नंबर वन जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चन भी आपको देखने के लिए मिलेंगे रीजनिंग में। अगला क्वेश्चन है बहुत ही आसान है, ये वेन डायग्राम वाला क्वेश्चन है आपका, क्योंकि मुझे लग रहा है स्टूडेंट्स पहचान चुके हैं टॉपिक्स, नहीं जाना है मेरे को कमेंट पढ़ने के बाद ही पता चलेगा कि आपको कितना, आप कितने पानी में हो, है ना, सही बताऊं तो। अब देखो यहाँ पे जो है आ, बोला है इन्होंने बस, स्कूटर और वाहन, वेन डायग्राम बनाना है इसका। इंग्लिश में भी देख लो भाई आप सभी जो इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स हैं वो देख सकते हैं। ठीक है, अब देखो यहाँ पे बोला है बस, स्कूटर, वाहन। अब देखो यहाँ पर बस, जो बस है और जो स्कूटर है उनका आपस में कोई रिलेशन नहीं है। स्कूटर अलग होता है, बस अलग होती है ना। बस में तो कितने सारे लोगों को बिठा के चल लेते हो आप, और स्कूटर अलग होता है, और दोनों के दोनों व्हीकल हैं, है ना, दोनों के दोनों व्हीकल, तो यानी कि ये दोनों इसके अंदर आ जाएंगे। ये हो गया अपना वाहन यानी कि व्हीकल। ओके, ये क्या हो गया, ये व्हीकल हो गया। ये अपना स्कूटर था और ये अपनी बस थी। व्हीकल के अंदर दोनों आएंगे, इसलिए ऑप्शन नंबर वन जो है इसका करेक्ट हो गया। इस तरीके से होता है ये क्वेश्चन, कितना आसान था ना। अब चलिए हम जो है नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ये, अब मैं आपको अगर बोलूँ तो नेक्स्ट क्वेश्चन अभी नहीं करते हम, नेक्स्ट क्वेश्चन हम जो है नेक्स्ट सीरीज जो आएगी उसमें करेंगे, और ये आप सभी के लिए होमवर्क है, इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में आप सभी बताएंगे। ठीक है, ये क्वेश्चन मैंने होमवर्क दे दिया है। अब मैं देखती हूँ कौन कौन बच्चा इतना सीरियस है, इतना आ, मेरी बातों को मानता है कि वो होमवर्क का आंसर देता है। फटाफट से इसका आंसर बताओ, अगर नहीं निकला तो भी बताओ कि मैम हमसे नहीं निकला, और नहीं आता कंसेप्ट तो भी बताओ मैम मुझे कंसेप्ट नहीं आता ना, तो मैं ये समझूंगी मेरे स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा समझदार हैं, उनको सब कुछ आता है, उनको कुछ करवाने की ज़रूरत नहीं है, है ना। तो मुझे ऐसा लगेगा। और देखो भाई, अपना प्यार दिखाने के लिए आप सभी लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। और ये मैं गला फाड़ फाड़ कर इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि आप सभी की भलाई के लिए बोल रही हूँ। क्यों? क्योंकि अगर आपको सीरीज़ चाहिए आगे इस तरीके की मॉक टेस्ट की, जिसमें आपको मिक्स्ड एमसीक्यूज मिले, जिसमें आपके कंसेप्ट क्लियर हो, जिसमें आप मैं गहराई में आपको चीज़ें पढ़ा सकूँ। और एक चीज़ और बता देना मुझे, क्या मैं जो इतनी गहराई में आपको समझा रही हूँ ये सही है या नहीं, या फिर मैं शॉर्ट में बस आंसर निकाल निकाल के छोड़ कर चली जाऊँ, ये चीज़ बता देना मुझे। ठीक है, मुझे आइडिया लग जाएगा कि आप किस तरह की क्लासेस जो है आपको ठीक लगती है। तो ये वीडियो आप सभी के लिए कितनी ज़्यादा हेल्पफुल रही ये आप सभी मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। और दूसरी बात मुझे ये बताएंगे कि क्लास को हमें कंटिन्यू करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। और तीसरी बात, आप सभी लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करेंगे। ठीक है, सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना भाई, क्योंकि भाई मैं भी चाहती हूँ, मैं भी देखना चाहती हूँ बहुत जल्द हमारे तीस हज़ार सब्सक्राइबर्स होना होने वाले हैं, तो मैं देखना चाहती हूँ कि मेरे स्टूडेंट्स जो हैं, ये वाले स्टूडेंट्स आप सभी के रहते रहते मेरे तीस हज़ार सब्सक्राइबर हो जाएँ SOSE के एग्जाम आते आते। तो मैं ये देखना चाहती हूँ, ठीक है। मुझे कितना अच्छा फील होगा, मेरे लिए भी एक अचीवमेंट होगी, और जब आप SOSE में आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो आपके लिए भी एक अचीवमेंट होगी। तो thank you for watching this video and like share and subscribe. और Telegram group को ज्वाइन कर लेना, yoneek classes के नाम से है, और इंस्टाग्राम आईडी भी yoneek classes के नाम से ही है। और ये होमवर्क क्वेश्चन है जिसे आप सभी को मुझे करके देना है। और देखो भाई, ये पीडीएफ इतनी ज़्यादा नंबर्स की बना रखी मैंने, अभी तक पंद्रह ही आपके पेज हुए हैं, और भी कराऊंगी और, और भी क्वेश्चन है वो भी करवाऊंगी और करवाऊंगी। तो आप सभी को जो है ध्यान रखना है कि आप सभी को इस चैनल बनने, बने रहने के लिए जो है जो क्वेश्चन दिया जाए उसका होमवर्क भी अटैम्प्ट करना है। Thank you, thank you, thank you. और मिलेंगे बहुत ही जल्द न्यू क्लास के साथ, अगर आप सभी का प्यार जो है इसी तरीके से बना रहता है तो। Thank you.